अस्सलाम वालेकुम dear learners, potential entrepreneurs and entrepreneurs, welcome in the video. बात बहुत अहम हो रही है because बात हो रही है प्राइस की, जो कि एक सोर्स ऑफ रेवेन्यू होता है किसी भी बिजनेस का। प्राइस के बारे में हमने उसकी जनरल डेफिनेशन तो देख ली और हमने ये भी देख लिया कि जो प्राइस है नंबर वन आपके कंज्यूमर को साइकोलॉजिकली इफ़ेक्ट करती है। कंज्यूमर एक रेफरेंस ज़रूर, अपने कंपैरिजन ज़रूर माइंड में क्रिएट करता है आपकी प्राइस और प्रोडक्ट और क्वालिटी के लिहाज से, प्लस आपके इनफॉर्मल, आपके फॉर्मल सोर्सेज, आपके ऑनलाइन सोर्सेज, आप कंज्यूमर का मार्केट सर्वे, ये तमाम चीज़ें इफ़ेक्ट कर रही होती है उसकी डिसीजन को कि जो प्राइस आप उसको चार्ज कर रहे हैं उस उस प्राइस पे वो आपसे वो प्रोडक्ट, सर्विस या एक्सपीरियंस बाय करने के लिए विलिंग है या नहीं है। और हमने कहा था कि price is a good indicator of the quality of your product, service और एक्सपीरियंस। अब हम बात करते हैं Pricing Strategies की। आपकी Pricing Strategy क्या होगी, इससे पहले आपको ये डिसाइड करना होता है कि बेसिकली आपका प्राइसिंग ऑब्जेक्टिव क्या है, आप करना क्या चाहते हैं, आपके माइंड में क्या है। अगर आपके पास एक प्रोडक्ट, एक प्राइस प्रोडक्ट है या एक्सपीरियंस है या आपके पास एक सर्विस है बेचने के लिए, ये भी बहुत अहम होगा कि आप बिज़नेस के किस स्टेज पर हैं। क्या आप किसी इंक्यूबेशन सेंटर में बैठे हैं या आप अपना बिज़नेस स्टार्ट कर चुके हैं या आप अपनी ग्रोथ स्टेज पे हैं या अब आपकी एक मैच्योर, let us suppose एक लिमिटेड फर्म है या प्राइवेट लिमिटेड फर्म है, तो डिपेंड करेगा कि आपकी प्राइस किस तरह से डिसाइड होगी। प्राइस प्राइसिंग के दौरान जो ऑब्जेक्टिव्स होते हैं उनमें मल्टीपल ऑब्जेक्टिव्स हो सकते हैं, जिसमें से चंद एक ही हैं। मिसाल के तौर पर नंबर वन, क्या आप प्राइस चार्ज कर रहे हैं तो क्या आपका सर्वाइवल उसके ऊपर टिका हुआ है? सम टाइम ऐसा होता है कि बिजनेस के अंदर हेड टू हेड कंपटीशन होता है, वो वो कंपटीशन इतना टफ हो जाता है मार्केट के अंदर कि जिस जो प्राइस आप चार्ज करना चाह रहे होते हैं, जो मार्जिन आप लेना चाह रहे होते हैं कस्टमर से, वो मार्जिन आप चार्ज नहीं कर पाते और आपको अपनी प्राइस सेट करना पड़ती है इस हवाले से कि कम अज़ कम आपका बिजनेस शट डाउन ना हो जाए और आपका सर्वाइवल टिका रहे। सो आप बाज़ औक़ात अपने मार्जिन्स कम कर लेते हैं, अपनी कॉस्ट कम कर लेते हैं, आप क्वालिटी पे कॉम्प्रोमाइज़ कर लेते हैं, अपनी प्रोडक्ट रेंज जो आपने बढ़ाई हुई थी बाज़ औक़ात वो कम कर लेते हैं। डिपेंड करता है, आप सिर्फ शट डाउन की जो एक पॉइंट है उससे बचना चाह रहे होते हैं, आपका सर्वाइवल टिका हुआ है। सो क्या आप अपनी प्रोडक्ट की जो प्राइस चार्ज कर रहे हैं उसमें आपका सर्वाइवल टिका हुआ है? नंबर टू, क्या आप सिर्फ इसी एक साल के लिए अपनी प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करना चाहते हैं? बाज़ औक़ात ऐसा होता है किसी एक साल में मार्केट ट्रेंड इस तरह का होता है कि वो आपकी प्रोडक्ट के लिए बहुत फेवरेबल होता है, सो आप अपने मार्जिन्स बढ़ा देते हैं और आपका मेन फोकस सिर्फ ये होता है कि इसी साल के जो प्रॉफिट मार्जिन्स हैं उनको हमने मैक्सिमाइज करना है। उसमें मल्टीपल वेज हो सकते हैं, आप और ज़्यादा प्रोड्यूस कर सकते हैं, इकोनॉमीज़ ऑफ स्केल जो है उसको आप अचीव कर सकते हैं, आप नई मार्केट्स एक्सप्लोर कर सकते हैं। कोशिश ये करते हैं कि किसी ना किसी तरह आप इस साल के प्रॉफिट्स को मैक्सिमाइज़ कर सकें और इसमें आप मल्टीपल टेक्निक्स लगा रहे होते हैं। इसी तरह क्या आपका ऑब्जेक्टिव है कि आपने मार्केट में पेनिट्रेट करना है? By penetrating the market means कि आपके पास आप अपना मार्केट शेयर बढ़ाना चाहते हैं। आपने देखा होगा कि जितनी भी मोबाइल कंपनीज हैं, they come up with different bundle prices, different packages, और बाज़ औक़ात ये पैकेजेस अच्छे होते हैं, बाज़ औक़ात ये अच्छे नहीं होते, बाज़ औक़ात कंज्यूमर्स के साथ प्राइस के मामले में भी बहुत सी ऐसी बातें हो जाती हैं कि जिसमें कंज्यूमर बड़ा डिसेप्टिव फील कर रहा होता है। But in other words mainly उनका काम क्या होता है, वो कोशिश कर रहे होते हैं उनके पास ज़्यादा नंबर ऑफ सब्सक्राइबर्स हो जाएं, यानी मार्केट का बड़ा शेयर उनके पास आ जाए। सो, क्या आपने अपनी प्राइस इस तरह से सेट करनी है कि आप मार्केट में पेनिट्रेट करें, एक बड़ा शेयर आपके पास मार्केट का आ जाए, या आपकी प्रोडक्ट बिल्कुल नहीं है और आप नई नई प्रोडक्ट मार्केट में लेकर आने लगे हैं तो आपके ऑब्जेक्टिव्स प्राइस के बिल्कुल मुख्तलिफ होंगे। या आप जो अपनी प्रोडक्ट है उसके अंदर क्वालिटी लीडर बनना चाहते हैं। प्राइसिंग के लिए अगर आप क्वालिटी लीडर बनना चाहते हैं, अपनी क्वालिटी पर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहते, तो आपकी प्राइसिंग बिल्कुल मुख्तलिफ होगी और उसके अंदर बहुत से कॉम्प्रोमाइज़ आप नहीं करेंगे जो बाज़ औक़ात हम कर जाते हैं बीइंग एन एंटरप्रेन्योर। या फिर डे एंड के ऊपर आपके पास बहुत सा आपका जो माल है वो बच गया है और अब आप उसको बेचना चाह रहे हैं, उस इन्वेंट्री को निकालना चाह रहे हैं। सो, आप कम अज़ कम ये कोशिश करते हैं कि जितनी इन्वेंट्री आपके पास है वो इन्वेंट्री के ऊपर जो कॉस्ट आपकी लगी है कम अज़ कम वो कॉस्ट रिकवर हो जाए। तो आप कोशिश करते हैं कि लो प्राइस के ऊपर सेल लगा देते हैं और कोशिश करते हैं कि अपनी चीज़ों को किसी तरह बेच सकें ताकि आपकी कम अज़ कम इस इन्वेंट्री के ऊपर जो कॉस्ट आई है वो रिकवर हो जाए। और भी कई ऑब्जेक्टिव्स हो सकते हैं, बट मेनली अब आपसे ये डिस्कस किया है तो डिपेंड करता है कि आपका ऑब्जेक्टिव क्या है। यानी जब आप प्राइस अपने प्रोडक्ट, अपनी सर्विस या अपने एक्सपीरियंस की डिसाइड कर रहे होंगे, कैलकुलेट कर रहे होंगे, तो डिपेंड कर रहा होगा कि आपके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं। अच्छा, प्राइस की स्ट्रैटेजीज जो हैं डिपेंड करेगा, यानी आपकी प्राइस डिपेंड करेगी नंबर वन कि आपकी प्रोडक्ट है क्या, आपकी प्रोडक्ट, आपकी सर्विस या आपका एक्सपीरियंस जो आप बेचने जा रहे हैं एक कस्टमर को, वो बेसिकली है क्या। uh, बहुत सी ऐसी प्रोडक्ट्स हैं जिसको हम डेली यूज़ प्रोडक्ट्स कहते हैं, उनकी प्राइस, Pricing Strategies बिल्कुल मुख्तलिफ होती हैं। बहुत सी ऐसी प्रोडक्ट जिनको हम हाई इन्वॉल्वमेंट प्रोडक्ट कहते हैं, कोई एक दफ़ा गाड़ी ख़रीदने लगा या एक दफ़ा घर ख़रीदने लगा या मोबाइल उसने लिया है तो अब वो दो तीन साल के बाद, या अगर लैपटॉप लिया तो दो तीन साल के बाद वो चेंज करना चाहता है, it's high involvement product. So आपकी प्रोडक्ट, आपकी सर्विस, आपके एक्सपीरियंस पे डिपेंड करेगा कि आपकी प्राइस क्या होगी।
फिर आपकी प्राइस बहुत डिपेंड कर रही होती है कि इस वक्त आपका कंपेटिटर आपके सिमिलर या ऑल्टरनेट प्रोडक्ट किस प्राइस पर बिक रही है। ऐसा नहीं होता कि आप प्राइस चार्ज करेंगे तो वो वैक्यूम में चार्ज होगी। आप एक इकोसिस्टम में आएंगे, जब आप अपनी चीज़ बेचने के लिए आएंगे तो आपके इर्द गिर्द बहुत ढेर सारे कंपेटिटर्स बैठे होंगे जो आप जैसी या आपसे मिलती जुलती प्रोडक्ट परचेज वो सेल कर रहे होंगे कस्टमर्स को। सो कंपेटिटर्स क्या प्राइस चार्ज कर रहे हैं ये भी बहुत ज़्यादा डिपेंड करेगा। और उसके अलावा है आपकी टारगेट मार्केट। आपकी टारगेट मार्केट कौन है, किसको चीज़ बेच रहे हैं, उसकी पेइंग कैपेसिटी कितनी अच्छी है, वो कितना विलिंग है क्वालिटी के लिए या वो कितना कॉम्प्रोमाइज़ कर सकता है क्वालिटी ओवर द प्राइस, ये डिपेंड करेगा। सो अगेन आपकी टाइप ऑफ द प्रोडक्ट, आपकी टारगेट मार्केट और आपके कंपेटिटर्स विद द सेम और द ऑल्टरनेट प्रोडक्ट, ये क्या प्राइस चार्ज कर रहे हैं ये भी बहुत ज़्यादा डिपेंड करेगा। Coming back to the pricing strategy quickly, now once you know the objective कि आपने करना क्या है, और प्लस आप अच्छी तरह जानते हैं कि आपका जो इकोसिस्टम है जिसमें आपके कस्टमर्स हैं, आपके कंपेटिटर्स हैं, आपकी टारगेट मार्केट है और उसके अलावा आपकी अपनी प्रोडक्ट है। अब आपने Pricing Strategy क्या अडॉप्ट करनी है डिपेंड करेगा अगेन कि आप बिजनेस के किस एक स्टेज के ऊपर हैं। मिसाल के तौर पर Pricing Strategy में new product pricing strategies are usually different. Psychological pricing भी बड़ी इंटरेस्टिंग होती है, किस तरह से हम उसको चार्ज करते हैं, और प्रोडक्ट लाइन Strategies, यानी आप एक अगर एक प्रोडक्ट की एक लाइन लेकर आ रहे हैं तो uh, किस तरह से उसके लिए प्राइस आप चार्ज करेंगे। हम सबसे पहले बात करते हैं न्यू प्रोडक्ट की। अगर आप न्यू प्रोडक्ट मार्केट में लेकर आ रहे हैं तो यूजुअली हमने देखा है कि कंपनीज न्यू प्रोडक्ट को जब मार्केट में लेकर आती हैं तो वो स्किमिंग प्राइस पे प्रोडक्ट को इंट्रोड्यूस करवाती हैं। आपने अक्सर देखा होगा, without taking the name of any mobile, आप अच्छी तरह जानते हैं because आप उसके यूज़र्स हैं, जब नया नया मॉडल मोबाइल का या गाड़ी का मार्केट में आता है तो वो बहुत ज़्यादा प्रीमियम प्राइस पे लॉन्च किया जाता है एंड स्लोली एंड ग्रेजुअली फिर उसकी प्राइस को आने वाले वक्तों में कम किया जाता है। हर एक, दो, तीन या चार महीने के बाद या जब तक नया मॉडल नहीं आ जाता उसकी प्राइस को slowly and gradually cut down करके उसको रिड्यूस किया जाता है। This is called market skimming pricing, यानी आपने हाई प्रीमियम प्राइस पे लॉन्च की अपनी प्रोडक्ट और स्लोली एंड ग्रेजुअली जब तक कि आप नया उसका वेरिएंट या नया उसका मॉडल नहीं लेकर आ गए, आप उसको हाई प्राइस पे चार्ज करती हैं और स्लोली एंड ग्रेजुअली आप उसकी प्राइस कम करते हैं।
या दूसरी ऑप्शन उसके आपके पास होती है मार्केट पेनिट्रेशन प्राइसिंग, यानी आप एक नई प्रोडक्ट लेकर आए हैं और आप ये चाहते हैं कि वो नई प्रोडक्ट जब लॉन्च हो तो आपके कंपेटिटर्स के मुकाबले में वो आपकी प्रोडक्ट बल्क में ज़्यादा वॉल्यूम में सेल हो जाए, आप ज़्यादा पेनिट्रेट करें मार्केट में। जब मार्केट पेनिट्रेशन आपकी Pricing Strategy होगी तो उसमें आपकी स्ट्रैटेजी बिल्कुल मुख्तलिफ होगी। आप ज़रूर कोशिश करेंगे कि आप अपने कंपेटिटर्स से ज़्यादा बेहतर, ज़्यादा बेस्ट, ज़्यादा कंपेटिटिव प्राइस ऑफर कर सकें with some additional features. So again if you have a new product, देखिए अगर आपको स्किमिंग स्ट्रैटेजी सूट करती है या आपको एक market penetration pricing strategy suit करती है। मार्केट पेनिट्रेशन स्ट्रैटेजी हमेशा काफ़ी हद तक क्रिटिकल, टेक्निकल होती है, because इसमें ख़तरा होता है कि आप प्राइस वॉर की तरफ चले जाएंगे। अच्छा, फिर आते हैं एक और स्ट्रैटेजी है जिसको हम साइकोलॉजिकल Pricing Strategy बोलते हैं। इसके अंदर मल्टीपल स्ट्रैटेजीज, जिस तरह है रेफरेंस रेफरेंस Pricing Strategy. आप प्रोडक्ट, मिसाल के तौर पर ये पॉइंटर है या इवन बिरयानी की एक प्लेट ही ले लेते हैं, तो आप देखते हैं कि इन जनरल मार्केट में ये पॉइंटर या एक बिरयानी की प्लेट कितने की बिक रही है और आप कोशिश करते हैं कि आप अपनी प्राइस उसके करीब करीब रख सकें, इररिस्पेक्टिव ऑफ your cost. बाज़ औक़ात आप ब्रेक इवन पे चले जाते हैं, बाज़ औक़ात चूँकि आप नए नए मार्केट में आना चाह रहे होते हैं थोड़ा सा आपको लॉस भी बेयर करना पड़ता है, बाज़ औक़ात आपकी कॉस्ट कम होती है और आप एक अच्छा मार्जिन उस पर रख लेते हैं, लेकिन आप उसकी प्राइस कम नहीं करते, आप जो मार्केट के अंदर एक प्रिवेलिंग प्राइस होती है उसके करीब करीब अपनी प्राइसिंग को रखते हैं। लाइकवाइज बंडल प्राइसिंग भी बड़ा एक ट्रिक होता है कस्टमर के। आपने देखा होगा बाज़ औक़ात कंपनीज जो हैं वो बंडल प्राइस, जिस तरह आपने मोबाइल के पैकेजेस देखे होंगे कि इतने नंबर ऑफ एसएमएस, इतने नंबर ऑफ इंटरनेट एमबीज, उसके अलावा इतनी कॉल्स uh, दूसरे नेटवर्क पर और इतनी कॉल इस नेटवर्क से इस नेटवर्क पर। It's called bundle pricing. इस बंडल प्राइसिंग में आपको ये अंदाज़ा नहीं होता कि आपने पर यूनिट कितना प्राइस पे किया है हर एक सर्विस के लिए, लेकिन चूंकि आप एक साथ प्राइस पे कर रहे होते हैं, they are playing with your psyche, तो आपको ये लगता है, कस्टमर को ये लगता है कि उसने एक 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 अमाउंट के अंदर एक अच्छा बंडल परचेज कर लिया है। सो, देखिए अगर आपकी प्रोडक्ट, आपके आइडिया को बंडल प्राइसिंग जो है वो सूट करती है या नहीं करती। लाइकवाइज हमारे पास होता है मल्टीपल यूनिट प्राइसिंग। आपने देखा होगा आजकल नए स्टोर्स ओपन हो रहे हैं जिसमें लिखा होता है कि हर चीज़ जो है, let us suppose वो सौ रुपये की है या वो वन डॉलर की है या वो टेन रियाल की होगी, और आप जाते हैं और आप एक एक यूनिट जो है वो परचेज करते हैं, so you exactly know your bill. क्या आपको पर यूनिट प्राइस, यानी और नंबर टू ये भी हो सकता है कि हर एक प्रोडक्ट और उसका वेरिएंट और उसकी प्राइस भी मुख्तलिफ हो, डिपेंड करता है कि आप उसको किस तरह से चार्ज करना चाहेंगे। और उसके अलावा एवरी डे लो प्राइसिंग, आपने देखा होगा बहुत बड़े बड़े स्टोर्स ये क्लेम करते हैं कि वो जो भी प्राइस चेंज कर रहे हैं depending upon the market forces, और they are offering every day low prices. So every day low prices भी एक बहुत ट्रिक है जो कस्ट, कस्टमर के साथ प्ले किया जाता है, which uh, strategy is more suitable for your product और your service और your experience. फिर हम आ जाते हैं प्रोडक्ट लाइन Pricing Strategy पे। ये उन एंटरप्रेन्योर्स के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो कि इस वक्त ग्रोथ स्टेज पर है और अपनी प्रोडक्ट लाइन को बढ़ा रहे हैं। अ, आपने देखा होगा शैम्पू है, शैम्पू के साथ एक कंडीशनर आता है, कंडीशनर के साथ एक डैमेज रिपेयर, अ, क्रीम भी आ जाती है, उसके साथ, अ, सीरम भी आ जाता है बालों को सीधा करने के लिए। सो एक लंबी रेंज ऑफ प्रोडक्ट है जो आप यूज़ कर सकते हैं। उसके लिए जो Pricing Strategy यूज़ होती है that is captive pricing. बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि आपने कोई एक चीज़ ख़रीदी, वो उसका बेसिक यूनिट होता है। जिस तरह अक्सर आप शेविंग क्रीम्स में देखते हैं कि एक, अ, शेवर है तो उसका बेसिक शेवर एक दफ़ा ले लिया जाता है, उसकी बेसिक दफ़ा ले ली जाती है, फिर मल्टीपल शेवर्स उसके लिए लिए जाते हैं। तो बाज़ औक़ात जो मेन प्रोडक्ट होती है उसकी प्राइस को कम रखा जाता है और जो उसके ऊपर वेरिएबल, अ, अ, जो होती है ना, जो मल्टीपल प्रोडक्ट्स उसको इस्तेमाल होते हैं, उसके ऊपर जो इस्तेमाल होती है उसके वेरिएंट, उसकी प्राइस को थोड़ा ज़्यादा रखा जाता है because दोनों प्र-, अ, जो है प्रोडक्ट्स को उसको एक साथ इस्तेमाल होना होता है। डिपेंडिंग अपॉन your product और your idea depend करता अगेन कि आप क्या बेच रहे हैं। क्या आपको कैप्टिव प्राइसिंग ख़ास तौर पे अगर आप प्रोडक्ट लाइन ऑफ़र कर रहे हैं तो क्या आपको वो सूट करती है। प्रीमियम प्राइसिंग भी आप लॉन्च कर सकते हैं। प्रीमियम प्राइसिंग का मतलब ये होता है ब्रांड आपका सेम होता है और आप एक, अ, उसी सेम ब्रांड में एक जो आपका, अ, लाइन है वो थोड़ी एक्सपेंसिव होती है और जो सेकंड लाइन है वो थोड़ी कम एक्सपेंसिव होती है, अ, कम फीचर्स के साथ। लेकिन प्रीमियम प्राइसिंग ज़्यादा क्रिटिकल इसलिए होती है क्योंकि बाज़ औक़ात वो वाली आपकी लाइन जो थोड़ी सी कॉस्ट इफेक्टिव होती है वो और उसकी प्राइस बाज़ औक़ात आपकी प्रीमियम जो लाइन है उसको इफ़ेक्ट करना शुरू कर देती है। डिपेंड करता है कि आपको क्या सूट कर रहा है। अगेन I repeat, आप नई प्रोडक्ट लेकर आ रहे हैं तो प्राइस स्किमिंग या पेनिट्रेशन में जाएंगे। आपने उसके अलावा, अ, जो है वो रेफरेंस प्राइसिंग या बंडल प्राइसिंग या मल्टीपल यूनिट प्राइसिंग या एवरीडे लो प्राइसिंग ऑफर करनी है, या फिर आपने, अ, जो प्रोडक्ट लाइन के अंदर कैप्टिव या प्रीमियम प्राइसिंग ऑफर करनी है। प्राइसिंग में एक और भी ऑड इवन प्राइसिंग का भी नाम लिया जाता है, वैल्यू, अ, बेस्ड प्राइसिंग का भी नाम लिया जाता है। इवन ऑड का मतलब ये होता है आप अक्सर प्रोडक्ट बाय करने जाते हैं और वहाँ पे लिखा होता है twenty four point nine five dollars, या आप जूता लेने जाते हैं तो लिखा होता है two thousand nine hundred and ninety nine, तो वो एक रुपया कम तीन हज़ार की प्रोडक्ट होती है, बट because आप उसको लेफ्ट से पढ़ना शुरू करते हैं तो आप सबसे पहले टू थाउजेंड के ऊपर, अ, जो है वो अराइव करते हैं, तो आपका माइंड प्रोसेसिंग शुरू हो जाती है कि ये टू थाउजेंड की रेंज की प्रोडक्ट है, जबकि वो एक रुपया कम तीन हज़ार की प्रोडक्ट होती है। तो that's how we settle down the price.
अगेन प्राइसिंग बहुत टेक्निकल है, इसके अंदर हमने वी हैव ट्राइड कि हम इसको बहुत ओवर सिंप्लीफाई करें, लेकिन ये चीज़ें इतनी ओवर सिंप्लीफिकेशन के साथ डिसाइड नहीं होती। Again if you are unable to charge the right price, आप की आप अपने बिजनेस को सस्टेन नहीं कर पाएंगे, रेवेन्यू जनरेट नहीं कर पाएंगे। Pricing Strategies में कुछ और भी एडिशंस हैं, उसको हम डिस्कस करते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।